सर्दी के चलते मौसम इतना ख़राब चल रहा था कि कहीं बाहर जाने का मन ही नहीं करता था। पर फाइनली अब थोड़ा मौसम अच्छा हुआ। तो आज बहुत ही अच्छी धूप निकली हुई थी। हमारे हॉस्टल के जस्ट सामने ही एक बहुत सुंदर और बहुत बड़ा सा पार्क है। तो हमने सोचा कि चलो थोड़ा घूम आते हैं। ऐसे ही चलते चलते बातें करते करते हम लोग लेक के पास पहुँच गए और वहाँ बहुत सारी बतखें थी और उस पार्क के मैनेजमेंट ने इन बतखों को खाना देने के लिए एक नया तरीका बनाया हुआ था। तो मैंने सोचा चलो ट्राई करते हैं आज। तो उस पर कार्ड टैप करना होता है और फिर उसमें से बतखों के लिए कुछ खाना आता है। तो मैंने उस खाने को अपने हाथ में लेके बतखों को खिलाने की कोशिश करी थी, पर वो डर डर के इतना दूर भाग रही थी। फिर हमने boating करने का सोचा और इतने में हल्क भी वहाँ आ गया। उसको भी हमने अपनी बोट में बिठा के boating करवाई। इतना सब करते करते इतनी भूख लग गई थी। फिर हम सब वेफल खाने के लिए चले गए।